हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में BSC First Semester Math में हम पढ़ा रहे हैं आपको Indeterminate Forms और Indeterminate Forms क्या होती है और इसके कई सारे सवाल हमने पिछली क्लास में आपको लगवा दिये थे तो जिन बच्चों ने वो क्लास नहीं देखी है तो अलग से playlist बनी हुई है BSC First Semester के नाम से आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं आज के क्लास में इस chapter को continue करेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने 6 सवाल लिखे हैं तो इन 6 questions को इस class में हम solve करेंगे तो चलिए class को start करते हैं देखें पहला question क्या है हमारा find limit x tends to 0 sin hyperbolic x upon x की whole of power 1 upon x square यह question दे रखा है find करने के लिए कहा जा रहा है तो इन सवालों को कैसे solve करेंगे सबसे पहली बात आप यह समझ लीजिए जिन बच्चों ने पिछली class नहीं देखी थोड़ा सा बताते हैं देखें chapter का नाम हमारा क्या है indetermine form यानि कि जितने भी इस chapter में questions होंगे उन सभी question में कोई न कोई indetermine form बनेगी जरूर अब यह indetermine form कौन सी होती है तो इसलिए क्या रहे हैं पिछला वाला इसका जो day 1 है indetermine form का उसे जरूर देख लीजिएगा क्योंकि उस class में indetermine form होती क्या है काफी सारी बाते हमने इस पर बताई है कई सारे हमने आपको series के formula भी बताए ठीक है तो उस class को जरूर देख लीजिएगा उसके बाद day 2 में कई सारे सवाल लगवाए आज यह हमारा day 3 है जिसमें हम आज के class में और कुछ questions important आपके लिए लेकर आएं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यह जो function दे रखा है question जो हमें question है जो find करना है उस चीज को हमको क्या करना है a बराबर मान लेना यानि कि let कर लेना है let का मतलब क्या होता है माना ठीक है क्या किया इस function को हमने a बराबर मान लिया ठीके, अब हम क्या करेंगे जैसे कि पिछले क्लास में हमने क्या किया था जितने भी सवाल थे उन सवालों में check किया था कि इंडेटर्मेंट फॉर्म इसमें बन रही है या नहीं बन रही है अगर zero upon zero या infinity upon infinity बन चाती थी तब हम deal hospital रूड लगा लेते हैं find hyperbolic x upon में x की whole of power 1 upon x square अगर इस तरीकी का question है हमने आप से बताया था कि अगर दो function चल रहा है अगर आप इसको fx मान ले और उपर वाली power को gx मान ले दो function अगर होते हैं तो अगर उसमें 1 की power infinity हमारी बन जाती है in determinant form उसके लिए formula क्या होता है पूरे function को e की power में पहुचा देते function fx में से 1 minus कर देते हैं और फिर उसके बाद क्या करते हैं जो power भी दे रखा होता है उसे हम multiply में ले आते हैं इस तरीके से बना लेते तो आपको यह चेक करना है कि जो power वाला सवाल है कहीं इसमें 1 की पावर infinity तो नहीं बन रहा है पहले देख लीजिए चेक कर लीजिए अगर यहां पर आप चेक करेंगे तो देखते हैं यहां पर रखेंगे 0 जैसे कि limit आप रखकर चेक करेंगे यानि कि x tends to 0 है x की जगे पर आपको 0 रखना होगा तो रखते हैं यहां पर हो जाएगा sin hyperbolic multiply में 0 होगा यानि कि यह क्या जाएगा sin 0 हो जाएगा और sin 0 की value कितनी होती है जीरो होती है उसके बाद upon में क्या है यहां पर भी 0 बन जाएगा यानि यह form बन गई 0 upon 0 बन गई पावर में भी अगर आप देखेंगे तो अब नीचे 0 रखेंगे और 1 upon 0 का मतलब क्या होता है infinity होता है यानि यह form क् बन गई 0 upon 0 की whole of power infinity बन गई ठीक है तो यानि यह तो हमारी कोई है नहीं तो अब हम क्या करेंगे अब हम यूज करेंगे जो हमने आपको फॉर्मले पढ़ायते सीरीज वाले वह यहां पर काम आएंगे जैसा कि अगर आप देखें कि sign hyperbolic x की series हमने आपको बताए थी क्या हो hyperbolic x है इसकी हम series जो खोलते है formula जो होता है इसका वो देख लीजे क्या होता है अगर आपने याद कर लिए तो भी अच्छी वात है ना याद किया हो तो याद कर लीजे पहले क्या आता है x ठीक है फिल लगाया प्लस हमने फिल होगा 1 upon factorial 3 x cube प्लस का 1 upon factorial 5 x की power 5 ठीक है इस त hyperbolic x का मतलब क्या है यहाँ पर hyperbolic से तो hyperbolic के लिए यह formula होता है सारे कैसे होते हैं odd numbers होते हैं देखेंगे आपर तो इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 फिर 3 फिर 5 आगे खोलेंगे तो 7 फिर 9 तो यह सारे क्या है हमारे odd numbers है तो इतना याद रखेगा कि इस series में सारे odd numbers होते हैं उसके पाद इस start कहां से होती है x से start होती हो symbol इसमें सारे कैसे होते हैं plus होते हैं अगर इसी जगह पर हम यहां से hyperbolic हटा दें और sin x की series बोलें तो sin x की आप कैसे expand करेंगे sin x का सेम यही formula होता है बट वहाँ पर symbol alternate चलते हैं जैसे कि यह x कैसा है plus का है यहाँ पर minus हो जा तो समझ में आ गया याद कर लीचे अगर hyperbolic है तो सारे symbol प्रस रहेंगे लेकिन अगर hyperbolic नहीं कह रहा है केवल sin x है तो यहाँ पर formula सेम रहेगा बट इसमें alternate में आप symbol लगाएंगे समझ में आ गया उसके पाद देखे क्या है upon में x से x लिख दिया फिर whole of power भी कुछ दे कितनी दे रखी है 1 upon x square लिख दिया यानि कि इस step में हमने क्या किया है केवल sin hyperbolic x को expand किया जो formula होता है इसका वो हमने खोल दिया ठीक है अब आगे देखिए upon में यह x है अब आपको इस upon वाले x को cancel करना होगा अगर हम इस power की बात करें 1 upon x square तो यह whole of power है whole of power का मतलब क्या ह यह power इस पर भी है और यह power हमारी इस उपर वाले function के लिए भी है तो हम क्या करेंगे यहां से इस x को common लेंगे और जब इस x को हम common लेंगे तो यह जो power है यह भी common के बाहर आएगी ठीक है कैसे आएगी देखिए आपर यहां हमने लिखा a बराबर limit x tends to 0 हमने आप से क्या कहा इस x को cancel करना आ है तो इस x को cancel करने के लिए यह वाले x बाहर ले ले लेते हैं अब जब यह वाले x हम बाहर ले रहे हैं तो obviously इसके जो power है वो भी तो बाहर आएगी क्योंकि यह whole of power है इसके जब हम बाहर निकालेंगे तो power भी बाहर आ जाएगे तो यह देखिए भाई power के साथ में ये हमने x को बाहर निकाल दिया ठीक है अब अंदर bracket में हमारा क्या बचेगा यहां से x तो बाहर निकाल दिया है अब जहां कुछ नहीं होता है वहां एक मतलब इसे x बाहर निकाल दिया कितना बचा 1 प्लस लगाया 1 अपॉन फैक्टोरियल 3 लिखा यहां पर देखिए x क्यूब है अब 1x बाहर निकाल चुके तो कितने x बचे 2x बचे तो यह हो गया x स्क्वार प्लस लगाया 1 अपॉन फैक्टोरियल 5 अब यहां से भी देखिए x की पावर कितनी है 5 है लेकिन 1x क्या कर चुके है बाहर निकाल चुके है यानि कि कितनी पावर बचे यहां पर x की पावर बचे 4 फैर लगाया प्लस इस तरीके से and so on आगे लगा दी पावर 1 अपॉन x स्क्वार सबज में आ गया क्या किया x को कॉमन लिया ऐसी इस तरीके साब अपॉन लगाएंगे इसको खोल दीजिए x की पावर 1 अपॉन x स्क्वार ठीक है क्योंकि इस पावर को हमने ब्रैकेट के हटा के दिखा दिया ऐसा करने से क्या हुआ यह देखे यह और यह आपस में क्या हो जाएंगे कैंसल हो जाएंगे अब देखें बचा हुआ जो है उसे लिख लेते हैं क्या हो जाएगा लिमिट x tends to 0 1 प्लस 1 अपॉन फैक्टोरियल 3 x स्क्वार प्लस 1 अपॉन फैक्टोरियल 5 x की पावर 4 प्लस एंड सो ओन और यह जो पावर चल रही है 1 अपॉन x स्क्वार लिख लिख लिया अब यहाँ पर लिमिट टेक करके देखते हैं लिमिट टेक करिए यहाँ पर क्या है इस पर तो कोई फर्फ पड़ेगा नहीं बस 0 कहा का रखना है जहाँ पर x है x tends to 0 यहाँ पर आप 0 रखेंगे तो भाई यह पूरा 0 हो जाएगा यहाँ पर 0 रखेंगे यह भी 0 हो जाएगा आगे टर्म में जितने भी x होते हैं वो सारे क्या हो जाएगे 0 हो जाएगा तो मतलब फाइनली इस टर्म में केवल हमारा कितना बचा एक बचा क्योंकि 1 प्लस 0 प्लस 0 प्लस 0 कितना आजाएगा केवल एक बचा ठीक है तो हम लिख देंगे इस इस दा फॉर्म ऑफ वन ठीक है अब आगे पावर देख लेते हैं कितनी पावर है 1 अपॉन x स्कॉर है x स्कॉर की जगे क्या रखेंगे 0 x की जगे 0 रखेंगे 0 का स्कॉर का मतलब क्या 0 आ जाएगा मतलब यहाँ पर क्या बनेगा 1 अपॉन 0 और 1 अपॉन 0 का मतलब क्या होता है इंफिनिटी तो लीजिए यह हमारी इंडिटेमेंट फॉर्म होती है लास्ट वाली 1 की पावर इंफिनिटी यह देखिए 1 की पावर इंफिनिटी बन गया है और जब यह हमारी फॉर्म बन जाती है तब क्या करते है फंक्शन को e की पावर में पहुचा देते हैं लिमिट के साथ में यह लीजिए e की पावर लिखिए पावर क्या करते हैं उपर लगाते हैं लिमिट x tends to 0 लिखा इस पूरे फंक्शन को लिख लीजिए लिखा 1 प्लस 1 अपॉन फैक्टोरियल 3 x स्क्वार प्लस 1 अपॉन फैक्टोरियल 5 x की पावर 5 एंड सो ओन अब देखिए हम क्या करते हैं e की पावर में पहुचाया इसमें से क्या करेंगे 1- कर देंगे ये लीजिए 1- कर दिया ब्रैकेट को ये वाले बंद कर दीजिए उसके बाद क्या करते हैं ये जो पावर है इसे हम multiply में ले आएंगे तो लीजिए multiply में भी हम इसे ले आएं तो ये formula पे देखिए कई सारे सवाल लगवा चुकी है जब हमने आपको limit and continuity पढ़ाया वहाँ पर भी इनके सवाल लगे इसके class ने पिछले वाला class था वहाँ पर भी इसके सवाल लगे तो I hope अब तो आपको कोई भी problem नहीं हो रही होगी एक बार फिर से समझा देते हैं अगर one की power infinity indeterminate form बनती है तब E की power में पहुचा दिया function को limit के साथ में उसके बाद जो function fx वाला होता है इसमें से एक subtract कर दीजिए और जो power में है उसे multiply में ले आएए आग्या समझे अब आगे देखिए यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यह plus का one है यहाँ पर minus का one है तो भाई यह आपस में cancel हो जाएंगे जीरो बचेगा अब आगे देखिए जब यह वाली power यह किसमे है multiply में है किसमे है multiply में तो यहाँ से क्या करेंगे अगर आप यहाँ पर multiply करेंगे x square की यह x square यहाँ से कर common ले ले तो हमारा कितना बचेगा भाई हम आपको बिल्कुल detail में लिखकर बता देते step by step यह देखिए यहाँ से x square को common ले ले लिया common अंदर क्या बचेगा भाई यहाँ पर तो कुछ नहीं बचा यह तो आपस में 0 बन गया क्या बचा यहाँ पर केवल 1 upon factorial 3 आगे देखिए 1 upon factorial 5 एकस की पावर कितनी आजएगे 2 देखिए x की पावर कितनी है 4 2 कॉमल ले लिए थी x square कॉमल ले लिया तो कितना बचेगा केवल पावर में 2 बचेगा अब आगे देखिए यह इतना बचेगा आपका ठीक है यहाँ से x square से x square क्या हो जाएगा आपका cancel हो जाएगा अब हम देखिए अब limit take कर लेते limit आप जब take करेंगे यहाँ पर लिखवी देते हैं taking limit अब हम limit को जब take करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे यह आजाएगा a बराबर e की power में यहाँ पर तो क्या x है पहली term में x है ही नहीं मतलब यहाँ वाले term में आपकी limit नहीं लगेगी तो यह केवल इतना ही बचेगा 1 upon factorial 3 ठीक है यहाँ पर जैसे ही आप x की जगह पर 0 रखेंगे तो यह पूरा 0 बना देगा मतलब की plus का 0 इस तरीके से 0 आते रहेंगे यानि कि आपके पास क्या बचा आपके पास बचा e की पावर 1 upon factorial 3 और factorial 3 का मतलब क्या होता है यह देखी जब भी इस तरीके से यहाँ पर बताते है factorial लगा होता है इस factorial का मतलब होता है इसे 1 तक खोलते जाएगा multiply में यानि कि इस तरीके 3 into 2 into 1 मतलब की factorial 3 का मतलब कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा समझ में आ गया यानि कि इसको हम आप खोल के लिख देंगे यह आ जाएगा 1 upon e की पावर 1 upon 6 और लीजिए इसका अंसर हमारा आ चुका है एक ही जगे पर आप यह function लिख दीजेगा और करके हम लिख देंगे function क्या दे रखा था हमको limit x tends to 0 sin hyperbolic x upon में x की whole of power 1 upon x square इसका अंसर कितना आया है e की power 1 upon x तो देख लीजिए इस तरीके के कई सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे और इस पर डाल दीजिए भाई यह भी सवाल काफी important है क्योंकि यह exam में पूछा गया है सबसे पहले एक बाई समझा देते फिर यह सारे सवाल बहुत जल्दी से लगाएंगे एक बाई देखीजिए सबसे पहले independent form बन रहे नहीं थी क्या किया कि style hyperbolic x की series खोल दी expand कर दिया इसे उसके बाद नीचे वाले x को cancel करने के लिए उपर वाले x हमने common ले लिया common लेने से आपस में यह cancel हो गए बचा हुआ था लिख लिया अब limit टेक करके देखी limit जब हमने टेक करी तो यह हमारी independent form बन गई 1 की power infinity इसके according हमने यह formula लगा दिया अब उसके बाद अब जब हम यहां से यह वाले x square x square cancel हो जाएगा यहाँ पर limit टेक कर लीजिएगा finally आपका answer कितना आजाएगा e की power 1 upon x तो आप इसका screenshot ले लीजिए उसके बाद अब हम लगाएंगे question number second उसके बाद एक question number second है find limit x tends to 0 x minus sin x upon 10 cube x यह दे रखा है तो सबसे पहला काम इसे let a बराबर मान लिया अब यहाँ पर चेक करते हैं limit रखते हैं यह दे कि limit x tends हो कितनी है 0 है यहाँ पर 0 रखिए तो 0 minus sin 0 होगा और size 0 की value कितनी होती है 0 तो मतलब यह बनेगा उपर वारे term में तो 0 बन गया upon में भी यहाँ आप रखिए के तो 10 0 बनेगा और 10 0 की value कितनी होती है 0 ही होती है मतलब यह आपकी form बनेगी 0 upon 0 ठीक है तो यानि कि अगर 0 upon 0 form बन रही है तो आप क्या करेंगे DL hospital rule लगाएंगे लेकिन अगर आप इस सवाल में DL hospital rule लगाते हैं तो कई step बहुत ही लंबा आपका इस सवाल हो जाएगा और आप दुखी हो जाएंगे DL hospital rule लगाते ही लगाते क्योंकि हर step में आप DL hospital rule लगाएंगे उसके आप फिर एक form बनेगी फिर वहाँ पे है आपका DL hospital rule बनेगा इस तरीके से कई सारे आपको कई सारे अपलाई करने पड़ेंगे तो इन सबसे बचने के लिए इस सवाल को सरल बनाया गया है आपको हमने बताया था आपके formula बता कराई यही तरीके से यह अगर हम यहां पे sign x और 10x की series खोल देते तो यह सवाल भी देखिए का 4-5 लाइन में लग जाएगा लेकिन हम यह नहीं क्या रहे हैं आप इसे उधर वाले method से नहीं लगा सकते हैं मतलब DL hospital rule से भी यह सवाल लग जाएगा बट यह सवाल यहां पे 4-5 लाइन में लग जाएगा वहां पर हो सकता है एक पेज का डेर पेज का हो सकता है सवाल वो चला जाए तो हम इतना बड़ा क्यों लगाएंगे सवाल जब हमें पता है sign x की और 10x की series क्या है जब आपको ना याद हो तो भाई तो कोई option रह नहीं जाता है तब तो आपको लगानी पड़ेगा लेकिन इसलिए आप फायदे में रही इसलिए हमने आपको इनकी series बरता दी अब इनका formula खोल देते हैं यहाँ पर लिखा a बराबर limit x tends to 0 इन सवालों को सरल इसलिए कहा गया क्योंकि यहाँ पर हम explain कर देते हैं series यह देखिए x जैसा है ऐसे ही लिखा र hyperbolic नहीं है तो जब hyperbolic है नहीं तो यहाँ पर क्या करेंगे सारे symbol alternate में चलते हैं देखिए यहाँ पर क्या हो गया पहले प्लस आता है फिर minus क्या होगा और मिन चलेगा वन अपॉन फैक्टोरियल 3 x3 प्लस वन अपॉन फैक्टोरियल 5 x की पावर 5 फिर minus लगाते हैं इस तर 10x की series खोल लेते हैं तो 10x की series क्या होती है x प्लस 1 अपॉन 3 x3 प्लस का 1 अपॉन 2 अपॉन 15 x की पावर 5 ठीक है तो यह हमारी 10x की series होती है और यह तरीके से क्या लगा हुआ है cube लगा हुए तो यह आप इस तरीके से whole of cube लगा देंगे क्या किया हमने side x की series खोल दी 10x की याद रखिएगा इसमें सारे ही symbol कैसे होते हैं प्लस होते हैं पहला आता है x प्लस 1 अपॉन 3 x3 प्लस 2 अपॉन 15 x की पावर 5 समझ में आ गया odd में चले की पावर देखी पहले 3 आईए फिर 5 आईए आगे वाली में 7 हो जाएगी समझ में आ गया अब देखी इसे हम solve करते हैं अगर आप इसमें ध्यान से देखेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे इस उपर वाले bracket को खोल देते हैं बाहर क्या चल रहा है माइनस बाहर जब माइनस है तो अंदर वाले सारे सिंबल चेंज हो जाएगे तो यह आजाएगा हमारा limit x tends to 0 उपर वाले हम क्या कोल ले माइनस कोल ला है तो मतलब bracket कोल ला है आजाएगा x-x यह जाएगा plus का 1 upon factorial 3 x cube minus 1 upon factorial 5 x की power 5 minus and so on upon में जो लिखा है इसको ऐसा यह लिखा रहे देंगे x plus 1 upon factorial 3 x cube plus 2 upon 15 x की power 5 plus and so on और यह लीजिए हमने क्या किया इस वाले minus को अंदर ले गए तो यह minus plus हो गया minus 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 हो गया plus और minus plus minus हो गया ऐसा करने से क्या हुआ यह x और यह x cancel होगा क्योंकि यह plus का है यह minus का होगा अब देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पर केवल इतना term हमारा बचा है नीचे क्या चल रहा है cube चल रहा है अब यहाँ से हम क्या करेंगे उपर वाले term से x cube कॉमन लेंगे ऐसे ही यहाँ वाले term से इस वाले x को कॉमन लेंगे जब यह वाले x हम बाहर निकालेंगे तो अगले term में क्या आएगा हमारा इसको हम लिखेंगे limit x tends to 0 यह हम अगर इस y term से x cube common ले लेंगे तो अंदर हमारा बचेगा 1 upon factorial 3 minus का 1 upon factorial 5 देखे द्यान से यहाँ पर तो कुछ बचा नहीं 0 हो गया यहाँ पर देखे इसे बाहर निकाल लिया क्या बचेगा 1 upon factorial 3 minus था minus लगा लिया 1 upon factorial 5 जैसा है वैसे ही रहेगा यहाँ पर क्या x की power 5 है तो कितनी power निकाली है 3 निकाली है तो कितनी यहाँ पर बचेगी x square बचेगा minus and so on ठीके upon लगाया एसी ही यहाँ से इस वाले x को बाहर निकालेंगे तो इसकी power भी बाहर आएगी तो इस तरीके से अंदर क्या उचेगा अंदर यहाँ से बाहर निकाल दिया तो बचेगा 1 plus 1 upon factorial 3 यहाँ से देखे x बाहर निकाला था तो यहाँ बचेगा केवल x square plus 2 upon 15 यहाँ से भी बाहर निकाला था तो यह केवल power 4 बचेगी इस तरीके से आप इन सवालों को लगाएंगे ऐसा करने से क्या हुआ x common लेने से देखिए x cube से x cube क्या हो गया cancel हो गया अब हम क्या करेंगे यहाँ पर आप केवल इतना turn बचा हुआ है अब limit take कर लेते हैं जब हम यहाँ पर limit take करेंगे तो देखिए यहाँ पर तो केवल यहाँ पर limit रख सकते हैं 0 बनेगी यहाँ पर limit ठीक है 0 हो जाएगा इस पूरे को 0 बना देंगे केवल कितना बचा 1 upon factorial 3 बचा इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर limit लेते हैं तो यहाँ पर भी क्या होगा यहाँ पर गिवल 1 बचेगा बाकी सारे क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा कैसे 0 हो जाएगा भही यहाँ पर आप 0 रखेंगे तो यह पूरा 0 हो जाएगा यहाँ पर 0 रखेंगे limit take कर लेंगे तो यह आ जाएगा हमारा 1 upon factorial 3 और बटे में 1 का cube भाई देखे बिल्कुल एक एक step by step लिख रहा है कोई भी step नहीं छोड़ा यह वारे term बचा यह सारा 0 हो जाएगा क्योंकि भाई x है x के यहाँ पर 0 रखेंगे तो पूरे को 0 बना देगा इसी तरीके से 1 बचेगा यह सारा 0 हो जाएगा क्यों था लिख दिया इससे जब आप solve करेंगे बताया था फैक्टोरें 3 का मतलब क्या होता है 6 होता है तो यह आ जाएगा 1 upon 6 और लीजिए यह हमारा second question भी solve हो चुका है सबसे पहले देखिए चार से 5 लाइन में कितनी लाइन है 1 2 3 4 चार लाइनों में या इसको भी जोड़ें तो पांच लाइनों में यह सवाल हमारा solve हो गया लेकिन इसी जगे पर अगर आप यहाँ पर hospital लू लगाते काफी बड़ा यह सवाल आपका जाता आप लगा कर देख लिजेगा भई सिखायत आमने पिसले क्लास में कैसे लगाते हैं तो लगा कर देख लिजेगा बताएगा कि आपको कितना बड़ा सवाल गया फिलाल इसने लगा लीजेगा फायदे में आप रहेंगे तो आप इसका भी screenshot ले लीजे, motion no.3 है हमारा find limit x tends to 0, 10x upon x की whole of power कितनी है, 1 upon x, अब इसमें भी हम क्या करेंगे, 10x की series खोल देगे, देखिए सबसे पहला काम इसे a बराबन मान लिया, 10x की series खोलेंगे, आप भी बताईती क्या होती है, जल्दी से बताईए, भई साथ साथ बोला करिए, ताकि आपको याद भी हो जाए, देखिए, 10x की series में क्या आता है, सबसे पहले x आता है, उसके बाद हम क्या आता है, प्लस का 1 upon 3 x cube हो गया, उसके बाद भी क्या आता है, प्लस 2 upon 15 x की power 5, इतना तो याद हो गई होगी, पस इतनी ही याद कर लीजेगा, इतनी ही मेंन, x plus 1 upon 3 x cube, plus 2 upon 15 x की power 5, इस तरीके से and so on लगा दिया, अब upon में क्या है, x है, लिख लिया, ब्रैकिट पूरी whole of power कितनी दे रखी है, 1 upon x लगा दिया, तो ठीक है, क्या क्या 10x की series खोल दी, अब आगे देखिए, upon वाले x को हमें cancel करना है, क्या करेंगे, उपर भी x common ले लेंगे, यानि कि उपर नीचे cancel हो जाएगा ये, तो ये हमारा आपको लिखकर ही बता देते, ये आएगा limit x tends to 0, यहां से x common जब आप लेंगे, तो भाई, इसकी power भी बाहर आएगी, तो power ये पूरी common इस तरीके से आप लेंगे, क्या बचेगा bracket में, 1 बचेगा, plus 1 upon 3 x x square बचेगा, plus 2 upon 15 x की power 4 बचेगी, क्या line आपको ये वाली समझ में आई, ये line तो अभी हमने आपको बताई थी, एक बर बता देते, फिर से क्या किया, इस x को common लिया, इस x को जब आप common लेंगे, तो भाई, power भी इसकी आएगी, क्योंकि whole of power लगी हुई है, ठीके, x यहां स common लेंगे, अंदर 1 बचेगा, यहां से भी लेंगे, तो x square बचेगा, 1 x का मुझ आएगा, क्योंकि इसे तो बाहर निकाल लिया है, पूरे में से बाहर निकालते हैं, ठीके, 5 x की power 5 तो यहां से भी गया है, तो कितना बचेगा, केवल 4 x बचेगे, लिख दिया, ठीके, upon में इसारी चीज़ को अलग ब्रेक करके लिख लिया, कैसे किया, इसकी भी power थी, तो हमने इस तरीके से तोड़ के लिख लिया, ऐसा करने से देखिए, उपर वाला, नीचे वाला क्या हुआ, कैंसल हो गया, क्या बचा है, अब बचा है हमारा, limit x tends to 0, 1 plus 1 upon 3 x square, plus 2 upon 15 x की power 4, और and so on, power दे रखी है, 1 upon x, अब क्या करेंगे, limit take करेंगे, limit take करेंगे, ये तो 1 ही रहेगा, x tends to कितना है, 0 है, 0 रखेंगे, ये पूरा 0, ये भी 0, मतलब कि कितना बचेगा, केवल 1 बचा है, क्योंकि 1 plus 0 plus 0 बनेगा, finally क्या होगा, हमारा यहाँ पर 1 बचेगा, उसके बाद क्या रखेंगे, 0, तो 1 upon 0 का मतलब क्या है, ये भी infinity, अब 1 की power infinity का formula क्या होता है, पहली बात इसे e की power में पहुचाईए, तो भई, limit के साथ में हमने पहुचा दिया, 1 plus 3x square, plus 2 upon 15x की power 4, इस तरीके से आ गया, अब इस function में से क्या करते हैं, 1 minus करते हैं, minus कर दिया 1 को, उसक multiply में ले आते हैं, तो ये लीजिए multiply में भी ले आए, अब क्या करेंगे यहाँ पर, 1 से 1 क्या हो जाएगा, cancel हो जाएगा, क्योंकि 1 plus है, 1 minus है, अब यहाँ पर आप limit टेक कर लीजिए, या तो अहां से क्या करेंगे, limit आप टेक करेंगे, तो यहाँ से पहले क्या करते हैं, X को cancel अगर आप करेंगे तो 1X को बाहर निकाल लीजिए या अगर आप 1X को बाहर निकाल लेंगे तो कितना बचेगा भही यह बचेगा E की पावर limit X tends to 0 और यहाँ पर हम इस X को बाहर निकाल लेंगे तो यह हो जाएगा X अंदर बचेगा 1 upon 3 X plus 2 upon 15 X की पावर कितनी बचेगी यहां से 4 बाहर निकाली बचेगी 3 plus dash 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 और 1 upon X इतना बचेगा ठीक है इस वाले X से यह वाले X क्या हो जाएगा हमारा cancel हो जाएगा अब आप देखेए ध्यान से limit अगर आप यहाँ पर लेते हैं तो यह भी 0 बन जाएगा यह भी 0 बन जाएगा मतलब limit जैसे ही आपने take करी तो यहाँ पर बन गया 0 तो हम यहाँ पर लिखवी देते हैं taking limit टेक करेंगी तो उपर बन जाएगा E की power 0 यह पूरा term क्या बन जाएगा 0 बन जाएगा और E की power 0 का मतलब क्या होता है 1 होता है बताया था किसी की भी power 0 हो तो उसका मतलब 1 होता है अब E की जगे पर इस पूरे function को लिख लीजेगा और करके और लीजे question number जो 3 है वो भी हमारा लग गया आप इसका भी screenshot ले लीजे अब इसी तरीके से जो यह हमारे question number 4 है 5 है यह सेम इसी तरीके से बस देखिए 10X अपॉन में एक से इन दोनों में है पावर में बस हमने चेंज किया है पावर यहाँ पर 1 अपॉन X स्क्वार हो गई इसने 1 अपॉन X क्यूब हो गई कोई दिक्कत नहीं है हम इसी में replace करते हैं लेकिन आप अलग से लगाएगा सबसे पहले क्या करेंगे ए बराबर मान देते हैं तो ए बराबर कितना दे रखा है पावर में है 1 अपॉन X स्क्वार लिख लिया 10X की सीरीज खोल दी ठीक है लेकिन पावर में कितना है X स्क्वार है लगा दिया ठीक है यहाँ से क्या करेंगे इसको बाहर दिका लेंगे त इतना term आपका बचेगा, इसमें भी आप limit रख कर देख लीजे, यहाँ पर आप 0, 0 बनेगा, केवल कितना बचेगा, 1, यहाँ पर भी 1 upon 0 बनेगा, और 1 upon 0 का मतलब है infinity, यह power हमारी indeterminate form, 1 की power infinity ही बनेगी, आगे देखिए, यहाँ पर अब क्या करेंगे, अगर 1 की power infinity indeterminate form बन minus कर दिया, multiply में इस power को ले आते है, multiply में क्या है, यह आजाएगा, 1 upon x square आजाएगा, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस x square को cancel करेंगे, तो cancel करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से इस पूरे function में से x square को बाहर लेकर आएगे, यहाँ मिटार के लिख देते हैं, यहाँ पर x से square को बाहर ले आए, ले आए बाहर, ठीक है, अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर केवल 1 upon 3 बचेगा, क्योंकि x square को बाहर ले आए, तो केवल 1 upon 3 बचा, यहाँ 2 upon 15, x की power 4 है, 2 power बाहर आगी, तो अंदर power कितनी बचेगी, केवल 2 बचेगी, ठीक है, यहाँ पर क पूरा क्या हो जाएगा यानि कि कितना बचेगा केवल वन अपॉन थी बचेगा तो पावर में आप क्या बचेगा लिमिट जब लेंगे तो वन अपॉन थी बचेगा तो यानि कि आपका यहीं तक यह अंसर हो जाएगा इसे आप मिटाल देंगे यहां पर आपका क्या हो जाएगा जो हमारा कोशन नंबर यहां लिख लीजिएगा यह है कोशन नंबर फूर का आपका अंसर क्या एगा एक की पावर वन अपॉन थी कुछ नहीं किया है सेम वही सवाल था बस पावर में चेंज है तो आप इसका भी स्क्रिंशॉट ले लीजिए सेम सवाल आपको ऐसे ही लगाना है और यह सवाल एक्जाम में पूछे गए है तो इसे लिए इन पर विशेज करके ध्यान रखेएगा आगे देखिए कोशन नंबर फाइट में क्या है सेम वही सवाल है पावर में बस एक्स क निपेंगे तो कॉमन निकालेंगे पावर के साथ में या भी ऐसे हो जाएगा इस फिर से जब हो घया है इतना थीकिए लेगी बना पर आपकी फॉरेड्यत को फॉर्चन को पाने घाया one इसमें से minus किया और इस power को हम क्या करेंगे multiply में ले आएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा one upon यहाँ पर हो जाएगा आपका one upon x cube हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखें यहाँ पर क्या चल रहा है x cube चल रहा है लेकिन अंदर किसी में x cube है नी न अब हम क्या करेंगे इस x cube को cancel करेंगे तो cancel करने के लिए क्या करेंगे इस अंदर वाले function में से भी x cube ही आपको common लेना पड़ेगा तो कैसे common लेंगे ऐसा करते हैं यह वाली line हम यहाँ से erase करते हैं और फिर उसके बाद आपको बताते है finally हमारा क्या है कैसे हम x cube को common लेंगे देखिए ध्यान से x cube cancel करना है तो x cube common लेंगे यहाँ पर अभी हमारा क्या बचा है e की power limit x tends to 0 अब देखिए यहाँ पर कितना है x square है लेकिन हमने आप से क्या कहा x cube common लेना है क्योंकि नीचे वाला cancel करना है तो हमने x cube common ले लिया लेकिन यहाँ पर कितने x है square है एक x की कमी है तो जहाँ पर भी हम common लेते हैं वहाँ चीज वो नहीं होती है तो वो उसके upon में आ जाती है तो यह इस तरीके से आ जाएगा 1 upon 3x हो जाएगा क्या था x square था 2x थे चाहिए कितने थे 3 cube चाहिए था ना तो इसलिए क्या कि यह upon में आ जाएगा क्योंकि इसकी कमी थी ठीक है upon में आ गया आगे क्या है plus 2 upon 15 ठीक है x की power 4 है यहाँ से 3 बाहर ले लिए कितने बची केवल एक बचेगा x प्लस इस तरीके से यह form आ जाएगी और यह upon में क्या है x cube है यह देखे अब x cube से x cube क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा क्या बचेगा इतना टर्म बचेगा अब यहाँ पर आप क्या करेंगे टेक कर लेते हैं limit टेकिंग limit जैसे ही आप limit टेक करेंगे तो यह क्या बनेगा यहाँ आप 0 रखेंगे 1 upon 0 का मतलब क्या होता है infinity होता है बताया था यह 0 बन जाएगा भाहि आगे सारे टार्म 0 बन जाएगे लेकिन यहाँ पर जैसे आप रखेंगे तो 1 upon 3 into 0 होगा 3 into 0 का मतलब क्या है यह बनेगा 0 और 1 upon 0 का मतलब क्या है infinity यानि यह बन जाएगा e की power infinity और e की power infinity की value कितनी होती है infinity ही होती है तो यह लीजिए question number 5 का answer आपका infinity आएगा तो आप इसका भी screenshot ले लीजिए इन सवालों में बस इतना याद रखेगा कि जो upon में चल रहा होता है बाहर जो चल रहा होता है उसे हमें cancel करना होता है कैसे cancel करेंगे जब हम यहाँ से common लेंगे तो इस तरीके से अब हमारा question number 6 है इसे भी लगा लेते हैं तो यहाँ पर देखिए question number 6 हमने लिख लिया है जब आप x की जगहे पे 0 रखेंगे तो b की power 0 का मतलब भी क्या है 1 है तो 1 plus 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा upon में भी क्या चल रहा है 2 चल रहा है तो 2 upon 2 आपस में cancel हो जाएगा कितरा बचेगा एक बचेगा तो हमने यहाँ पर लिख लेंगे this is the form of 1 ठीक है अभी देखेगा infinity भी बन जाएगा 1 upon कितना है x है x की जगहे पे जब आप 0 रखेंगे तो 1 upon 0 का मतलब क्या होता है infinity तो लीजिए यह power आपकी बन गी यह फिर से indetermined form बन गई 1 की power infinity और 1 की power infinity बन जाएगे तो क्या करेंगे इस function को e की power में पहुचा देंगे तो लीजिए e की power में पहुचा दिया limit के साथ में a की power x plus b की power x upon में 2 अब क्या करते हैं हम इसमें से 1 minus करते हैं तो लीजिए 1 minus b कर दिया अब क्या करेंगे जो power में है उसे multiply में ले आए समझ में आ गया अब हम क्या करेंगे पहले से थोड़ा सा solve कर लेते है LCM लेकर इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 है इसकी आपस में multiply होगी इसकी इधर और इसकी इधर multiply होगी यह basic सी LCM है इतना तो भाई आपको आते ही होगा यह आजाएगा limit X tends to 0 यहाँ पर आजाएगा A की पावर X प्लस B की पावर X माइनस का 2 अपन में 2 और यह आजाएगा हमारा इसकी X में multiply कर लेंगे तो यह 2X हो जाएगा क्योंकि बाहर एक X चल रहा था उसे इंब रैकेट में ले आए अब हम क्या करेंगे यहाँ पर आप टेक कर लीजे limit यहाँ पर जैसे आप 0 रखेंगे तो A की पावर 0 का मतलब 1 प्लस B की पावर 0 का मतलब 1 तो यह हो गया 1 यह प्लस 1 माइनस का 2 यानि 1 प्लस 1 का मतलब क्या है 2 और 2 माइनस 2 कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा मतलब उपर तो हमारा कितना बन गया 0 बन गया नीचे देखते हैं नीचे जैसे आप 0 रखेंगे 2 से multiply होगी यह पर 0 बना देगा मतलब कि यह बन गई 0 पॉन 0 फॉर्म और जब भी 0 पॉन 0 बन जाता है तो क्या करते हैं लिखेंगे apply DL hospital rule तो लीजिए आज की class का हमारा पहला DL hospital rule लगने को आ गया यह देखिए DL hospital rule लगाएंगे इसके according उपर वाले का उपर differentiation नीचे वाले का नीचे differentiation करते हैं यह बराबर आ जाएगा E की power में limit X tends to 0 देखिए A की power X का differentiation क्या होता है A की power X log A एसी B की power X का भी करेंगे सेम यही होगा बस A की जगे पर B आ जाएगा तो यह आ जाएगा B की power X log B minus का 2 क्या है constant है जो भी constant होता है उसका हमारा क्या हो जाता है differentiation 0 हो जाता है upon में क्या है 2 अब X का differentiation क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा तो ली जे 1 लिख दिया ठीक है तो यह आपको हमने कर दिया DL hospital rule लगा दिया अब हम यहाँ पर take कर लेते हैं limit तो हम यहाँ लिखेंगे taking limit limit take करते हैं तो भी देखते क्या आता है इस पहले जो upon का 2 है इसे हम पहले भाहा लिख लेते तो यह आजएगा E की पावर 1 upon 2 आगे देखिए यहाँ पर आप रखेंगे 0 A की पावर X का मतलब क्या है 0 A की पावर 0 का मतलब क्या है 1 बन जाएगा तो यहाँ पर तो 1 हो गया क्या बचा केवल log A बचा ठीक है प्लस लगाया यहाँ पर भी B की पावर 0 बनेगी B की पावर 0 का मतलब कितना है 1 है यहाँ पर भी कितना बचेगा केवल log B बचा और 0 तो लिखेंगे नहीं केवल आपका इतना बचेगा अब आपने फॉर्मुला पढ़ा होगा log M प्लस log N का क्या होता है जब log हो log M प्लस log N बराबर log M N लिख दिया अब यह पावर है इसे मगरम पावर में पहुचा दे आपने यह भी फॉर्मुला पढ़ा होगा कौन सा log M की पावर N का क्या होता है N log M है तो यह वाली लाइन यहाँ पर लिखी होई है अगर हम इस पावर को उपर पावर में भी तो पहुचा सकते तो यह वाली लाइन यहाँ पर लिखी होई है इसे हम इस फॉर्म में बनाएंगे तो इस फॉर्म में बनाएंगे तो यह आजाएगा E की पावर में log A B का whole log 1 upon 2 ठीक है क्या किया इसे N को जो N के आदे रखा है 1 upon 2 इसे हम उपर ले आए इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अब देखें यहाँ पर अब हमने आपको एक फॉर्मूला बताया था कौन सा कि अगर यह E है साथ में पावर में log है तो E से log हट जाता है बचा हुआ आ जाएगा अब A भी आ गया पावर में कितना है 1 upon 2 अब 1 upon 2 लखिए पावर में या 1 upon 2 के जगे अंडरूट भी लगा सकते है फॉर्मूला वो हमारा कौन सा अधा देख लीजिए अगर E हो साथ में log A हो तो आंसर कितना आ जाता है A आ जाता है क्या किया अगर इसकी हम यहाँ पर base क्या होता है E होता है तो E है पावर में log है यानि कि base इसका E दे रखा है तो यह हट जाते है बचा हुआ क्या है A वो आ गया ऐसे यहाँ पर भी है E से log हट जाएगा बचा हुआ आ जाएगा तो यह हमारा 6 नंबर कोशन का आंसर आ गया रूड अंडरूड में A भी तो आप इसका भी स्क्रेंशॉट ले लीजिए फाइनली आज की क्लास में हमने कोशन 6 तक सॉल्ब किये जो important है वो आपके सामने लिखे भी हुए है यह तीनो एक जैसे है यह last वाला भी कोशन important है अगर आप इस तरीके से लगाते हैं तो तो आपका आंसर आज आएगा तो उमीद करते हैं आज की क्लास में आपको अच्छे से समझा पाई होंगी कल मिलेंगे शाम 5 बजे तब तक के लिए जैहिन जैभाण